महाकुंभ की तैयारियों को लेकर और सड़कों के निर्माण को लेकर जल्द ही एक मीटिंग होने वाली है। इसी को लेकर ज्यादा बातचीत करने के लिए मेरे साथ मौजूद है कैबिनेट मंत्री मदन कौशिक जी। सर, देखा जाए जब उत्तराखंड की बात की जाती है और खासकर क्योंकि आप हरिद्वार से आते हैं, ऐसे में एन एच फिफ्टी एट एक बड़ी सड़क जाती है जिसकी व्यवस्था भी देखी जाए तो बेहद बेकार है, मजबूरन सड़कों पर जाम लगता हुआ नजर आता है। ऐसे में क्या जनता उम्मीद करे कि फिलहाल के हिसाब से अगर देखा जाए तो उत्तराखंड के लिए एक तोहफा होगा अगर nitingadkari जी से मुलाकात होती है तो?
देखिए, इसमें चूँकि एन एच फिफ्टी एट है, एन एच सेवेंटी टू है और रुड़की से सहारनपुर वाला एन एच है, ये तीनों एन एच को लेकर माननीय nitingadkari से मुलाकात इस रूप में होगी कि इस काम की जो समय अवधि है वो उसके पूरा कर लिया जाए। चूँकि अगस्त 2020 के बाद हम लोग फिर ऐसा कोई तोड़ने का और या इस प्रकार का खोदने का काम नहीं करने देंगे और इससे हमें क्योंकि आगे महाकुंभ की तैयारियों में दिक्कत आएगी। और हमें कुछ क्या है कि जो बिजनौर वाली रोड है उस पर एक पुल का निर्माण होना है, तो वो पुल प्रस्तावित पुल है, नेशनल हाईवे में आता है। हम उसको कहेंगे यदि हमें इस वर्ष में वो मिल जाए तो फिर हमें टेम्परेरी पुल ना बनाना पड़े। इसी प्रकार से जो मुजफ्फरनगर हरिद्वार हाईवे है, जो काम पिछले आठ दस सालों से लटक रहा है, जो कंपनी को ब्लैक लिस्ट करके अब नया दिया है समथिंग, तो उसमें भी हम लोग कहेंगे कि अगर वो काम होने में दिक्कत है तो हमें वो जो दो पुल बनने हैं हरिद्वार में वो कंप्लीट हो जाएं। इससे अलग nitingadkari से जो हम बात करने वाले हैं, जो हरिद्वार से और बुग्गा वाला रोड है जो जाकर देहरादून रोड पे मिलेगी, हम उसको बात करेंगे, उसे एन एच डिक्लेयर करने की बात करेंगे। दूसरा, हम जो भगवानपुर से और देहरा हरिद्वार को रोड जोड़ती है उस रोड को एन एच की हम बात करेंगे, चूँकि ज़्यादा ट्रैफिक उसी से जाता है। और हम लक्सर पुरकाजी लक्सर हरिद्वार जो एन एच घोषित हो चुका है उस पर निर्माण बड़ा धीमे चल रहा है, उसके संबंध में बात करेंगे। तो ये एक विस्तृत रूप से पूरा डेलीगेशन हमारा आएगा, जिसमें ए सी एस आएंगे, सेक्रेटरी शहरी विकास आएंगे, सेक्रेटरी पर्सनल सेक्रेटरी पीडब्ल्यूडी आएंगे, मेला अधिकारी आएंगे, मेले के आईजी आएंगे, एसएसपी आएंगे। सुरक्षा की दृष्टि से हम क्या इसका हमें नुकसान है, इसमें वार्ता लंबी वार्ता होगी। फिर सीएसआर में कुछ हमें पैसा प्राप्त हो कुंभ की दृष्टि से, उसकी चर्चा करेंगे। इसी प्रकार से पेट्रोलियम मंत्री और जो हमारे स्टील मंत्री हैं उनसे भी हम बातचीत करने वाले हैं, उनसे भी मीटिंग है। उनसे हमारे यहाँ पिछले करीब दो साल पहले से जो अंडरग्राउंड गैस की लाइन है वो पड़ रही है, तो उसके संबंध में भी था कि ये हम चाहते हैं अगस्त तक इसका भी काम कंप्लीट हो जाए, चूँकि शहर में फिर हमें दिक्कत रहने वाली है। इस संबंध में भी हम विस्तृत वार्ता चलेंगे और वो सीएसआर में कुछ पैसा हमें देने वाले हैं उसकी बात भी हम लोग करने वाले हैं।
R9TV से खास बात करने के लिए तो ये थे हमारे साथ मदन कौशिक, जिनका साफ तौर पर कहना है कि हमने ज़मीनी स्तर पर अवैध खनन को खत्म करने के लिए पूरी कोशिश की है, लेकिन जिस तरीके से ग्राउंड जीरो की रिपोर्ट हमारे सामने आई है उसे देखकर तो यही लग रहा है कि काम अभी बाकी है। कैमरा पर्सन राहुल के साथ मैं भावना, R9TV दिल्ली।